नमस्कार दोस्तों, आपका PeopleExpress चैनल में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में छठ पूजा विधि और व्रत के दौरान रखी जाने वाली सावधानियों के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, छठ पूजा सूर्य और उसकी बहन छठी मैया को समर्पित है और इसे खासकर पूर्वोत्तर राज्यों में मनाया जाता है। छठ का अर्थ है छठा, इसलिए छठ पूजा कार्तिक शुक्ल षष्ठमी को की जाती है, जो विक्रम संवत में कार्तिक माह की छठी तिथि होती है। सभी देवताओं में सूर्य और चंद्र ही ऐसे देवता हैं जो पृथ्वी पर दृश्य होते हैं। सीधा भगवान से आराध्य का अनुष्ठान है छठ पर्व। छठ पर्व की विशेषता इसकी सादगी, पवित्रता और प्रकृति के प्रति इसके प्रेम से है। छठ में ना किसी मूर्ति की कोई पूजा होती है और ना ही किसी पुरोहित को शामिल किया जाता है। छठ पूजा त्यौहार बहुत ही कठोर होता है, जो चार दिनों तक चलता है। चार दिवसीय उत्सव नहाए खाए से शुरू होकर चौथे दिन उषा अर्घ के साथ समाप्त होता है। छठ पूजा पर सूर्यदेव और छठी माता के पूजन से व्यक्ति को संतान सुख और मनोवांछित फल की प्राप्ति होती है। तो आइए जानते हैं छठ पूजा कैसे की जाती है। छठ पूजा नहाए खाए, जिसे हम पहला दिन कहते हैं, वहां से शुरुआत होता है। कार्तिक शुक्ल शुक्ल चतुर्थी को छठ पूजा का पहला दिन होता है। नहाए खाए से मतलब है इस दिन स्नान के बाद घर की साफ सफाई की जाती है और मन को तामसिक प्रवृत्ति से बचाने के लिए शाकाहारी भोजन किया जाता है। इस दिन सेंधा नमक, घी से बना हुआ अरवा चावल और कद्दू की सब्जी को प्रसाद के रूप में लिया जाता है। अगले दिन से उपवास आरंभ होता है। इस दौरान व्रतधारी लगातार 36 घंटों तक निर्जल व्रत करते हैं। छठ व्रती के भोजन करने के पश्चात ही घर के और सदस्य भोजन करते हैं। दूसरा दिन, जिसे खरना कहते हैं, कार्तिक शुक्ल शुक्ल पश्चिमी को छठ पूजा का दूसरा दिन होता है। खरना का मतलब पूरे दिन के उपवास से है। इस दिन व्रत रखने वाला व्यक्ति जल की एक भी बूंद बिना ग्रहण किए रहता है। शाम को व्रती भोजन ग्रहण करते हैं। संध्या के समय गुड़ की खीर, घी लगी रोटी और फलों का सेवन किया जाता है। घर के बाकी सदस्य इसे प्रसाद के तौर पर ग्रहण करते हैं। नमक और चीनी दोनों ही वर्जित है। सांध्य अर्घ तीसरा दिन। छठ पर्व के तीसरे दिन कार्तिक शुक्ल षष्ठी के दिन छठा का प्रसाद बनाया जाता है। प्रसाद के रूप में ठेकुआ, चावल के लड्डू, लड़ुआ बनाए जाते हैं। प्रसाद और फल को टोकरी में सजाया जाता है। सांध्य के समय छठ व्रती अपने परिवार के साथ सूर्य को जल, दूध का अर्घ देती है तथा छठी मैया की प्रसाद भरे सूप से पूजा की जाती है। सूर्य देव की उपासना के बाद रात्रि में छठी माता के गीत गाए जाते हैं और व्रत कथा सुनी जाती है। चौथा दिन उषा अर्घ के नाम से जानते हैं। चौथे दिन कार्तिक शुक्ल सप्तमी की सुबह उदीयमान सूर्य को अर्घ दिया जाता है। पिछले शाम की प्रक्रिया पुनरावृत्त की जाती है। इस दिन सुबह सूर्योदय से पहले नदी के घाट पर पहुंच के उगते सूर्य को अर्घ देते हैं। विधिवत पूजा का प्रसाद वितरित किया जाता है। छठ माता से संतान की रक्षा और पूरे परिवार की सुख शांति का वर मांगा जाता है। पूजा के बाद व्रती कच्चे दूध का शरबत पीकर और थोड़ा प्रसाद खा के व्रत को पूरा करती है, जिसे हम पारण कहते हैं। चार दिवसीय छठ पूजा त्यौहार अनुष्ठान बहुत ही कठोर होता है और इसमें इसलिए गलतियों की कोई गुंजाइश भी नहीं होती है। इसलिए हम अभी आपको ये बताएंगे कि किन किन चीज़ों को आपको सावधानियां बरतनी है। पहला है स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें। पूजा के दौरान गंदे कपड़े नहीं पहनने चाहिए। नहाए खाए से छठ समाप्त होने तक व्रती महिला और पुरुष को बिस्तर पर नहीं सोना चाहिए। प्रसाद बनाते वक्त कुछ खाना नहीं चाहिए। नमक या इससे बनी चीज़ों से दूर रहना चाहिए। पूजा किसी भी समय किसी भी वस्तु को जूठे या गंदे हाथ से ना छुएं। छठी मैया का प्रसाद बनाते समय पूरी पवित्र का पवित्रता का ध्यान रखें। प्रसाद बनाने पर भोजन नहीं करना चाहिए। छठ का व्रत करने वाले को वाणी पर संयम रखना चाहिए। अपशब्द का प्रयोग ना करें। व्रत के दौरान घर में मांसाहारी भोजन बिल्कुल प्रतिबंधित है और धूम्रपान भी नहीं करना चाहिए। सूर्य को अर्घ देने से पहले जल या भोजन बिल्कुल ग्रहण ना करें। घर में प्याज और लहसुन ना रखें। सूर्य को अर्घ देने वाले पात्र का विशेष ध्यान रखें। कभी भी चांदी, स्टील, शीशा, प्लास्टिक के बर्तनों में ना दें। अगर आपको छठी मैया की कोई मनौती मानी है तो उसे आप ज़रूर पूरा करें। खरना का प्रसाद बनाने के लिए आम की लकड़ी और मिट्टी के बने चूल्हे का प्रयोग करें। पीतल के पात्र से ही दूध और पानी का अर्घ देना चाहिए सूर्य देवता को। उम्मीद है आपको हमारे इस वीडियो से महत्वपूर्ण जानकारी मिली होगी। आप किसी भी तरह का कुछ कहना चाहते हैं या शेयर करना चाहते हैं तो हमें कमेंट ज़रूर करें। हमारे नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा और हमारे ईमेल आईडी people express one at the rate Gmail के ऊपर आप हमें लिख सकते हैं। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।